सो हेलो दोस्तों, welcome back. स्वागत है आप लोग को crypto currency के दुनिया में। दोस्तों अगर हम मीम्स टोकन के बात करें तो Shiba Inu, Dogecoin, SafeMoon, Floki Inu, Kishi Inu, Saitama, इस तरह से काफ़ी सारे मीम्स टोकन्स है मार्केट में और सभी का यूज केस एक अलग अलग है, डिफरेंस डिफरेंस है। लेने का वजह भी दोस्तों सभी का अलग है कि हम अगर इसे होल्ड करते हैं तो इस रीजन की वजह से इससे हमें इतना प्रॉफिट मिलेगा, इसे होल्ड करेंगे तो इस रीजन की वजह से हमें इतना प्रॉफिट मिल सकता है। वहीं पे दोस्तों हम बात करेंगे baby dogecoin के लेके कि baby dogecoin को अगर हम लोग इस पे नज़र डालते हैं, इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं, फिर आप लोग पहले से होल्ड करके रखें हैं तो 2022 के लिए हमें इसे क्यों होल्ड करना चाहिए, क्या रीजन है इसे होल्ड करने का और आपको इसे कितना तक प्रॉफिट देखने को मिल सकता है पूरे 2022 में, तो इस पे चर्चा करेंगे दोस्तों। एक बहुत ही मेन मुद्दा है इस टोकन को होल्ड करने का। और बाकी बात जो भी अभी रिसेंट में चल रहा है baby dogecoin के लेके कुछ ऑफिशियल update, इन सब पे भी थोड़ा सा नजर डालेंगे। तो चलिए एक इंपॉर्टेंट वीडियो है baby dogecoin के लेके। अगर आप लोग आज इस वीडियो को वॉच कर लिए और आप लोग पहले से होल्ड करके रखें, फिर होल्ड करने के लिए सोच रहे हैं, तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देर न कर दोस्तों, वीडियो को हम शुरू करते हैं। अगर आप लोग को जरा सा भी हेल्पफुल लगे मेरे बातों से, अगर आप लोग एग्री करते होंगे, सहमत होंगे, तो प्लीज एक लाइक, एक कमेंट और एक शेयर जरूर कीजिएगा। साथ के साथ दोस्तों अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं आप लोग हमारे चैनल पे और आप लोग ऐसे ऐसे ही लेटेस्ट update चाहते हैं और क्रिप्टो के रिगार्डिंग कुछ हेल्पफुल वीडियो चाहते हैं, तो आप लोग सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन आइकन पे क्लिक करके ऑल पे सिलेक्ट कर ले ताकि आपको डेली बेसिस पे क्रिप्टो के नए नए update देखने को मिले। फर्स्ट ऑफ ऑल थोड़ा सा मार्केट पे भी नजर डालता है कि दोस्तों मार्केट का भी update देखना जरूरी है। तो फिलहाल दोस्तों अगर हम बिटकॉइन के रिसेंट मोमेंट के बात करें तो आज के डेट में फिर से आपको थोड़ा सा इसमें डंपिंग देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे एक दिन के बाद एक दिन आपका डंप, एक दिन पंप, एक दिन डंप, इस तरह से अभी खेल चल रहा है, फ्लक्चुएशन चल रहा है मार्केट में। तो अभी मोमेंट दोस्तों बात करेंगे वही आपका फोर्टी के का सपोर्ट इसमें बना हुआ है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बात करें फोर्टी के का बना हुआ है। ओके, क्योंकि दोस्तों इसके अगर एम ए सी डी ये चार्ट के बात करेंगे तो यहाँ पे दो बार डंप फॉल हुआ है, दो बार इसे पंप हुआ है। तो अभी अब यहाँ पे दोस्तों जैसा कि मेरा ग्राफ कह रहा है तो यहाँ से आपको इसमें पंप देखने को मिलेगा जो इसका टारगेट है। फिलहाल दोस्तों अगर हम ओवरऑल मार्केट के बात करें अगर ओजीरेक्स के माध्यम से, तो कुछ कॉइन में डंपिंग देखने को मिल रहा है, कुछ कॉइन में पंपिंग देखने को मिल रहा है। और कॉइन मार्केट कैप के हिसाब से बात करेंगे तो समथिंग दोस्तों 2.54% का मार्केट इंक्रीज हुआ है आज की डेट में कॉइन मार्केट कैप के हिसाब से। ओके, तो देखिए दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं, इससे पहले baby dogecoin के बारे में जानने से पहले एक और ट्रेंडिंग कॉइन है जैसे कि शिबनोबी करके, सिंजा करके, जो कि भी काफ़ी प्रॉफिट दे रहा है। अगर आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताऊं कि अभी तक मैं कितना प्रॉफिट लिया हूं और किस एक्सचेंज के थ्रू इसे परचेज किया हूं, तो सबसे पहले बिट मार्ट के थ्रू इसे परचेज किए थे। जिस दिन दोस्तों आप लोग को सेशन दिया उसी दिन दोस्तों इसमें देखेंगे सिंजी करके है, जो कि 20 जनवरी को यहाँ पे लगाया हूँ। आप देख सकते हैं कि बाईस एक बीस सिंजी टोकन्स, और जो मेरा अमाउंट था दोस्तों कितना परचेज किया हूँ, मात्र लगभग 24 डॉलर का, आप देख सकते हैं 24 यूएसडी का, thirty twenty three point seventy one का। उसका दोस्तों फिर से 21 तारीख को उसी अगले ही सुबह में 96 मतलब संतानवे यूएसडीटी का, मतलब कैलकुलेट करेंगे तो 114 डॉलर का सिंजा कॉइन मतलब शिबनोबी कॉइन में लेकर रखा हूँ। और इसे जो सेल किया दोस्तों कल के रेट में से मैं शाम में ही सेल कर दिए थे, जो कि आप देखेंगे इसका प्राइस 290 लगभग दो सौ इक्यानवे डॉलर में मैं सेल किया हूँ। मतलब अप्रोक्स देखा जाए तो एक्चुअली टू एक्स का प्रॉफिट यहाँ पे देखने मिल रहा था, लेकिन जब मैं सेल करने गया उसमें प्राइस में काफ़ी फ्लक्चुएशन हो रहा था कल के डेट में। आप देख रहे होंगे बत्तीस छत्तीस चौवालीस इसका हाईएस्ट गया हुआ है, आप देखेंगे इसका हाईएस्ट चौवालीस तक गया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो हो सकता है उसी दरमियान मतलब थोड़ा सा कम हो गया होगा फ्लक्चुएशन सेल के दरमियान, तो मात्र 290 मतलब देखा जाए तो यहाँ पे 80-85% का यहाँ पे प्रॉफिट मुझे मात्र आज कितना तारीख हो गया दोस्तों, आज हो गया आपका जाके 29 तारीख, और 21 तारीख से लेकर 29 तारीख विद इन वन वीक में 90% तक का प्रॉफिट दे चुका है। एंड अगेन कल के डेट में दोस्तों फिर से इसमें 300 डॉलर का फिर से इन्वेस्टमेंट किया, आप देख सकते हैं, जो कि आपका 29 तारीख के डेट में मतलब रात में 12 बजे के बाद इन्वेस्टमेंट किया हूँ, आप देखेंगे तो 300 डॉलर का। और अभी प्राइस में देखेंगे कि 18% इंक्रीजमेंट देखने को मिल रहा है। जैसा कि दोस्तों आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दिए थे कि आप लोग मतलब डीप में देखने मिल रहा है, क्योंकि रीजन क्या है दोस्तों कि कल इसका अपडेट आया था कि एल बैंक एक्सचेंज पे लिस्ट होने वाला आज के डेट में, तो इस वजह से दोस्तों इसमें काफी पंपिंग देखने मिला। हो सकता है दोस्तों आज भी देखने को मिले, क्योंकि जैसे आज ट्रेडिंग लाइव होगा तो और भी प्रॉफिट इससे देखने को मिले, क्योंकि कल न्यूज आने के बाद इसमें काफी पंपिंग हुआ, लगभग 130 से 40% तक पंप हुआ है कॉइन। तो आप लोग इसमें नजर डाल सकते हैं, काफी अच्छा प्रॉफिट दे रहा है, हाई बना हुआ दोस्तों सिंजा टोकन के लेके, इसलिए आपको इस पे शॉर्ट टर्म लेके डाल के जितना जल्दी हो, क्योंकि इसका 2-3 एक्सचेंजेस पे लिस्ट होते होते आपको एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। बाकी डिटेल्स में वीडियो में इसके बारे में बता चुका हूं, आप लोग देख सकते हैं। और टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर ले, TradingBabaOfficial, आपको यहाँ पे लेटेस्ट update देखने को मिलेगा। ओके, अब दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं बेबी डॉज कॉइन के लेके। बेबी डॉज कॉइन देखेंगे प्राइस अभी थोड़ा सा अभी 1% का मार्केट डंप है, 4287 चल रहा है, लास्ट का 4 डिजिट के बात कर रहा हूँ। एंड दोस्तों इसके बारे में तो ऑलरेडी हर एक चीज़ों को हम एक्सप्लेन कर चुके हैं। फिलहाल मार्केट के बात करते हैं तो मार्केट के हिसाब से गेट डॉट आई ओ हो गया, फोलोनिक्स हो गया, OKX, L back and BitMart, Hotbit जैसे एक्सचेंजेस पे अभी ये लिस्टेड है। ओके, जिसमें एक हाई वॉल्यूम के बात करें तो गेट डॉट आई ओ हो गया, एल बैक हो गया, एमएक्सी हो गया एंड दोस्तों फॉर बिट फोरेक्स हो गया। इस तरह से अब बिट मार्ट जैसे एक्सचेंजेस पे हाई वैल्यू में। यहीं पर अगर इसके होल्डर के बात करें तो 1.3 मिलियन होल्डर हो चुका है अप्रोक्स दोस्तों 13 लाख प्लस का होल्डर हो चुका है। और मतलब अगर बात करें दोस्तों तो एक मतलब इसका जो दिन ब दिन ग्रोथ लेवल बढ़ रहा है, कम्युनिटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो रही है। ओके एंड इसके अगर हम फंक्शन की बात करें तो auto burning and manually burning का भी फीचर्स इसमें दिया हुआ है। टोटल सप्लाई में से 41% टाइप का एंड यहाँ पे 10% का एक आपको टोकनाइजेशन में है, जहाँ के मतलब लिक्विडिटी लॉक के लिए भी रखा गया है एंड रिवॉर्डिंग के लिए भी रखा गया है। इस तरह से अब थोड़ा सा हम इसके रोड मैप पे विजिट करते हैं एंड डायरेक्ट मेन मुद्दे पे हम चर्चा करेंगे। तो इससे फेज वन, फेज टू, यहाँ पे सिंपली दोस्तों हम बात करेंगे फेज फाइव पे। तो फेज फाइव पे आने, क्योंकि फोर फेज तक कंप्लीट हो चुका, फेज फाइव में इसका बेबी डॉज स्वैप भी रिलीज किया जाएगा जो कि अभी होना है। बाकी बात NFT market place and NFT collection, उसके बाद दोस्तों give away Tesla and community के थ्रू इसका कुछ लाइक कोलैबोरेशन होने वाला है। इस तरह से दोस्तों अभी फेज फाइव का इसमें मतलब अपना रोड मैप दर्शाया गया है। अब हम इसके मेन मुद्दे पे आते हैं। तो मेन मुद्दे पे आने के मेरा रीजन दोस्तों, अगर इसके हम ट्विटर पेज थोड़ा सा अगर विजिट कर लेते हैं, और दोस्तों जब ट्विटर पेज विजिट करने के बाद यहाँ पे फिलहाल एक update आ रहा है कि इसका एक बर्निंग का न्यूज आ रहा है कि रेडी टू बर्न, मतलब बेबी डॉज कॉइन अब बर्निंग का एक update आ चुका, बर्न हुआ नहीं लेकिन ऑफिशियल ट्विटर पेज के हिसाब से बर्न का update आ चुका है। साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे तो टी आर स्टेक करके एक प्लेटफॉर्म है, वहां पे बेबी डॉज मतलब आज की डेट से इसमें ट्रेडिंग लाइव हो जाएगा। एंड रिसेंट में बात करेंगे तो बहुत सारे ऐसे ऐसे मतलब बिगेस्ट प्लेटफॉर्म है, जैसे कि बिट मार्ट हो गया, बिग गेट हो गया, इस तरह से लगभग बहुत सारे एक्सचेंजेस है जहाँ पे बेबी डॉज कॉइन के लेके काफ़ी सारे कैंपिंग निकाला जा रहा है और बेबी डॉज कॉइन थोड़ा सा ट्रेंडिंग में आ रहा है। और यहाँ पे देखेंगे ready to ready for burn के लेके update आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे जो एक मेन मुद्दा है कि बेबी डॉज कॉइन जो एलोन मस्क की तरफ से जो update आया है दोस्तों कि आपका एमसीडी मतलब मैकडोनल्ड्स डॉज कॉइन के थ्रू पेमेंट एक्सेप्टिंग का जो न्यूज आया था दोस्तों, तो वहां पे बता दूं दोस्तों कि अभी मतलब एमसीडी के तरफ से मतलब मैकडोनल्ड्स के तरफ से कंफर्म नहीं हुआ कि डॉज कॉइन होगा या फिर बेबी डॉज कॉइन होगा, क्योंकि दोस्तों वहां पे डॉज कॉइन की कम्युनिटी में से किसी को भी एक्सेप्ट कर सकता है। कि रीजन क्या दोस्तों कि उसे एक फोमो चाहिए, उसे भी एक पॉपुलर होने का तरीका चाहिए। तो दोस्तों अभी फिलहाल हम ट्रेंडिंग में देखा जाए तो बेबी डॉज कॉइन में कुछ ज़्यादा ही इसमें मतलब ट्रेंडिंग छाया हुआ है। और सेकेंड रीजन दोस्तों हम बात करेंगे इसका मतलब जो बिगेस्ट रीजन की बात करेंगे तो मतलब बार बार रिक्वेस्ट कर रहा है बाइनेंस पे लिस्टिंग का बेबी डॉज कॉइन। तो दोस्तों बेबी डॉज कॉइन कितना परसेंट चांस है बाइनेंस पे लिस्ट करने का, तो देखिए दोस्तों अभी क्या है कि अभी आप सोचेंगे कि अभी आज मैं आपको बता दिया हूँ, हो सकता है अगले महीने लिस्ट हो जाए, उसके बाद लिस्ट हो जाए। तो दोस्तों इन चीज़ को तो मैं आपको सिक्योर नहीं करूंगा, लेकिन 2022 के लिए अगर हम टोटल बताऊं तो 2022 में एक तो बाइनेंस एक्सचेंज पे, दूसरा दोस्तों अगर बाइनेंस पे लिस्ट होता है उसके फटाक से दो से तीन महीना के रेंज में ही आपको वजीर एक्स जैसे एक्सचेंज पे आपको देखने को मिलेगा। एंड इसके बाद दोस्तों जितने भी इंडियन एक्सचेंज और आपका लाइक इंटरनेशनल एक्सचेंजेस जो कि टॉप एक्सचेंजेस है, लाइक एफ टी एक्स हो गया, बाइनेंस हो गया, कॉइन बेस हो गया, फिर सभी पे लिस्ट करने का मतलब लाइन लग जाएगा। रीजन क्या है दोस्तों कि बाइनेंस पे लिस्ट होने का मतलब है कि फिर आगे वाले जो लिस्ट करेगा उसे इसे वेरीफाई करने का और मतलब उतना रिव्यू करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि बाइनेंस जब लिस्ट करेगा तो ऑटोमेटिक है कि वो सारा हर वो एक चीज़ वेरीफाई करके लिस्ट करेगी। तो इस रीजन दोस्तों मतलब होल्ड करने का सबसे पहला जो रीजन होगा मेरा, टॉप एक्सचेंजेस पे लिस्ट होने का संभावना है और ये दोस्तों 2022 में 100% मेरे हिसाब से होने ही वाला है। आप लोगों को क्या कहना है कमेंट कीजिएगा। अब दोस्तों इसके इसके पीछे रीजन क्या है लिस्ट होने का, कि इसका जो हाइप है काफ़ी तगड़ा बन चुका है, कम्युनिटी भी काफ़ी स्ट्रांग हो चुकी है बेबी डोज कॉइन का। तो इस रीजन से दोस्तों यहाँ पे, क्योंकि किसी भी कॉइन को लिस्ट करने के लिए उसका कम्युनिटी और जो भी टर्म एंड कंडीशन होता है अगर वो फुलफिल हो जाता है तो बाइनेंस और वजीरेक्स जैसे एक्सचेंजेस ऑटोमेटिक उसे लिस्ट करेगा ही करेगा, कभी इग्नोर नहीं करेगा। यहाँ पे आप शिबा इनु देख लो, शिबा इनु में वही केस हुआ, उसे भी लिस्ट किया गया है। तो ऐसे ऐसे दोस्तों केसेस यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस रीजन से दोस्तों आपका बेबी डॉज कॉइन को होल्ड कर सकते हैं इस रीजन से, सबसे पहला जो रीजन है। तो दोस्तों मेरा होल्ड करने का मेन मोटिव यही है कि जब एक्सचेंजेस पे लिस्ट होगा तो उसमें हमें एक मोटा वाला प्रॉफिट देखने को मिलेगा। अब दोस्तों इस बीच में और भी बहुत सारे एक्सचेंजेस पे लिस्ट हो सकता है, इसका बहुत सारे update आ सकता है, वर्न हो सकता है। तो इस बीच में हो सकता है आपको और भी मतलब चालीस परसेंट, पचास परसेंट, सौ परसेंट, टू एक्स जैसे प्रॉफिट आपको देखने को मिल जाए। तो दोस्तों उस जगह पे आप क्या करेंगे, उस जगह पे मेरा ऑलवेज सजेशन होता है मीम्स टोकन के लेके कि आप प्रॉफिट बुक करो, एग्जिट करो, अगेन आपको एंट्री लेने का मौका मिलेगा। बाकी बात अगर आप इसे दो हज़ार बाईस के लिए होल्ड करके रखना चाहते हैं तो आप पे डिपेंड करता है, आप लोग होल्ड कर सकते हैं। दोस्तों अगर यहाँ पे हम बात करेंगे कि अगर बाइनेंस जैसे एक्सचेंजेस पे लिस्ट होता है, वजीरेक्स जैसे एक्सचेंजेस पे आपका मतलब baby dogecoin लिस्ट होता है, तो इससे कितना प्रॉफिट मिलेगा? तो दोस्तों अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिलेगा। मतलब वहाँ पे ये नहीं बताऊंगा कि आपको five x, ten x, two x, hundred percent, two hundred percent देखने को मिलेगा, अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट देखने को मिलेगा। इसलिए एक और सजेशन कि लाइक अगर आप पाँच हज़ार का इन्वेस्टमेंट किए हैं, एक हज़ार का इन्वेस्टमेंट किए, आपको प्रॉफिट मिल रहा है चालीस परसेंट, प्रॉफिट बुक करो, प्रिंसिपल अमाउंट वहीं पे होल्ड करो लिस्टिंग के लिए। तो दोस्तों इन सब रीजन से आप बेबी डॉज कॉइन पे नजर डाल सकते हैं। और I hope दोस्तों आप लोग को बेबी डॉज कॉइन के लिए इन्फॉर्मेशन पसंद आया हो और आप लोगों को थोड़ा भी यूजफुल लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।